हाल ही में Karan Johar ने अपनी एक नई फ़िल्म अनाउंस की, मिस्टर एंड मिसेस माही। इस फ़िल्म का नाम है और इसमें जाह्नवी कपूर और राजकुमार राव को पेयर किया गया है। सबसे बड़ी बात, ये जो फ़िल्म है इसके अंदर जाह्नवी कपूर के साथ पहले हीरो राजकुमार राव नहीं थे। इस फ़िल्म में बॉलीवुड इंडस्ट्री के एक दूसरे एक्टर थे जो upcoming सुपरस्टार है, लेकिन Karan Johar ने ठान ली कि उसका करियर बर्बाद ही करके रहेंगे और उसे अपने कंपनी से ब्लैकलिस्ट कर दिया, जिसके तहत दोस्ताना टू के साथ साथ उसे इस फ़िल्म से भी Karan Johar ने बाहर निकाल दिया। आप समझ ही गए होंगे मैं बात कर रही हूं Kartik Aaryan की। Kartik Aaryan ने दूसरी फ़िल्म को अपनी डेट्स क्या दे दी कि Karan Johar को Kartik Aaryan पर गुस्सा आ गया और Karan Johar ने कह दिया कि कार्तिक को दोस्ताना टू फ़िल्म की तो चिंता ही नहीं है, उसे तो दूसरी फिल्में करनी है। ये दूसरी फ़िल्म थी धमाका। जी हाँ, धमाका फ़िल्म जो Kartik Aaryan को बहुत ही शॉर्ट ड्यूरेशन के लिए शूट करनी थी, दस दिन का ही स्केड्यूल था और तब कार्तिक ने दोस्ताना की जगह जब धमाका को अपनी डेट्स दी तो यही बात कार्तिक की Karan Johar को पसंद नहीं आई। हालांकि कार्तिक ने करण को कन्विंस करने की कोशिश की कि दस दिन में मैं ये फिल्म कंप्लीट कर लूंगा, बट Karan Johar को कार्तिक की इन बातों पर विश्वास नहीं था, जिसके बाद Karan Johar ने अनप्रोफेशनल इश्यूज के चलते Kartik Aaryan को इस फिल्म से निकाल दिया और ये भी डिक्लेयर कर दिया धर्मा प्रोडक्शंस की किसी भी फिल्म में आगे से Kartik Aaryan नजर नहीं आएगा। धर्मा प्रोडक्शंस से कार्तिक को ब्लैकलिस्ट कर दिया है। यही कारण है कि मिस्टर एंड मिसेस माही में भी पहले Kartik Aaryan ही थे, लेकिन करण ने बाद में Kartik Aaryan को रिप्लेस किया राजकुमार राव से। वहीं अगर बात करें दोस्ताना टू की, तो दोस्ताना टू में Kartik Aaryan को हटाने के बाद ऐसा कहा जा रहा था कि akshay kumar फिल्म का हिस्सा बनेंगे, लेकिन akshay kumar का इस वक्त स्केड्यूल काफी बिजी है, दो चार फिल्में वो एक साथ कर रहे हैं, इसीलिए दोस्ताना को टाइम नहीं दे पा रहे हैं। यही कारण है कि Karan Johar दोस्ताना टू को लेकर कोई भी अनाउंसमेंट नहीं कर पाए।